हाँ भाई दोस्तों, राधे राधे, सबको प्रणाम, सबको नमस्कार, सबको नमस्ते। और एक बार जो है आप सभी का फिर से इस ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। जैसा कि आप सब लोगों को पता है कि अपने एक टॉपिक चल रहा था बुद्धि, और बुद्धि के अंतर्गत अपन ने बुद्धि के सिद्धांत को पढ़ना क्या कर दिया था मेरे दोस्तों, प्रारंभ कर दिया था, है ना। बुद्धि के सिद्धांत को कल अपन ने पढ़े भी थे और कल आ, एक कारक का सिद्धांत, द्विकारक का सिद्धांत और बहुकारक के सिद्धांत को अपने क्लियर किया था और उसको समझने का हमने क्या किया था, प्रयास किया था। आज हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और आपके सामने एक और मैं सिद्धांत लेकर के आता हूं दोस्तों, जिसका नाम है समूह कारक का सिद्धांत। आज जो सिद्धांत पढ़ रहे हैं उसका क्या नाम है, समूह कारक का सिद्धांत। समूह कारक का सिद्धांत, समूह कारक का सिद्धांत। जो सिद्धांत आता है उसका क्या नाम है, तो ध्यान रखना उस सिद्धांत का नाम है आपके समूह कारक का सिद्धांत। समूह कारक का सिद्धांत किसने दिया था दोस्तों, तो ये देने वाला जो व्यक्ति था उसका नाम था थर्स्टन। किसके द्वारा दिया गया दोस्तों, तो ध्यान रखना थर्स्टन। यहां पे कभी-कभी अपन कंफ्यूज हो जाते हैं, बहुकारक, बहुबुद्धि, समूह कारक, तो ये अलग-अलग प्रकार के हैं। तो आपको यहां पे ध्यान रखना है कि समूह कारक का जो सिद्धांत दिया गया था वो किसके द्वारा दिया गया था। समूह कारक का सिद्धांत का जो प्रतिपादन किया है वो किसने किया है मेरे दोस्तों, थर्स्टन द्वारा किया गया है। ये आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है। अब थर्स्टन ने जब इसका निर्माण किया था या बताया था, तो इन्होंने क्या बताया था मेरे दोस्तों, इन्होंने कहा था कि हमारे शरीर के अंदर बहुत सारे छोटे-छोटे प्रधान कारक होते हैं और वही प्रधान कारक आपस में मिल करके एक अच्छे कारक का निर्माण करते हैं। इन्होंने हमारे अंदर कुल छह कारक बताए और इन्होंने उन कारकों को मापने के लिए एक प्रणाली बनाई और प्रणाली में उन्होंने सात कारक जोड़ दिए। पहले तो उन्होंने छह कारक ही बताए थे कि बुद्धि के जो कारक होते वो कितने, प्रधान कारक कितने होते हैं आपके, छह होते हैं। लेकिन फिर उन छह कारकों को मापने के लिए जो प्रणालियां बनाई थी ना, वो प्रणालियां उन्होंने सात कारकों को मापने के लिए बनाई थी। ये आपको ध्यान रखना है। तो इनके अनुसार हमारे अंदर जो प्रधान क्षमताएं होती है वो छह प्रकार की होती है, आपको ये ध्यान रखना है दोस्तों। तो इन्होंने छह प्रकार की हमारे अंदर एबिलिटीज को बताया है और उन एबिलिटीज को मापने के लिए जो प्रणाली बनाई है ना, वो प्रणाली सात क्षमताओं को मापने के लिए बनाई है, ध्यान रखना। तो क्या बताई, तो ध्यान रखना, छह प्रधान क्षमताओं का वर्णन, छह प्रधान क्षमताओं का वर्णन या क्षमताओं को बताया, ऐसे लिख देते हैं, छह प्रधान क्षमताओं को बताया। और आपको ध्यान रखना है सात क्षम सात क्षमताओं को मापने के लिए प्रणाली बनाई। सात क्षमताओं को क्षमताओं को मापने के लिए मापने के लिए प्रणाली बनाई, प्रणाली बनाई। अब यहां पे मैंने ये दो चीजें क्यों लिखी है, तो यहां पे आपको ये ध्यान रखना है कि ये दो चीजें लिखाने के पीछे मेरा कारण यह था कि आपको ये पूछ लिया जाए कि बताओ थर्स्टन के अनुसार एक मानव में प्रधान क्षमताएं कितनी होती हैं, तो आप कहीं ये सात ना लिख दो, क्योंकि मैं अभी आपको यहां पे ये सात पढ़ूंगा, तो इसीलिए मैंने आपको पहले ये लाइन अलग से लिखा दी कि इन्होंने प्रधान कारक क्षमताएं जो बताई है वो कितनी बताई है कि छह प्रधान क्षमताएं होती है, लेकिन इन्होंने जो मापने की प्रणाली बनाई है ना वो कितनी क्षमताओं के लिए बनाई है, सात क्षमताओं के लिए। प्रधान क्षमताएं कितनी बताई है, तो ध्यान रखना प्रधान क्षमताएं इन्होंने केवल और केवल कितनी बताई है मेरे दोस्तों, छह बताई है, ध्यान रखना। अब कौन कौन सी होती है तो यह आपको ध्यान रखना है। सबसे पहली आती है मेरे दोस्तों, सात अपन पढ़ेंगे और उस सात में से आपको जो सबसे पहले पढ़नी है कि पहले नंबर पर आपकी प्रधान कारक या इसकी प्रधान क्षमताएं जो है वो कौन सी है जिसको इन्होंने मापन के लिए बनाया था, तो उसका नाम है शाब्दिक अर्थ क्षमता। शाब्दिक अर्थ क्षमता, शाब्दिक अर्थ क्षमता ये क्या चीज होती है थर्स्टन को समझना है आपको, तो ध्यान रखना कि शाब्दिक क्या होती है दोस्तों, तो आपको ध्यान रखना है ये एक प्रकार का वर्बल मीनिंग एबिलिटी है ना, इसको क्या कहा जाता है कि एक प्रकार शब्द को समझने का एक तरीका है जो आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है। यह कहा जाता है कि प्रत्येक लोगों के अंदर किसी शब्द और उस शब्द के अर्थ को समझने की क्या होती है मेरे दोस्तों, एक क्षमता पाई जाती है, एक प्रधान क्षमता होती है कि वो किसी वाक्य और शब्द को क्या कर सकता है, पहचान सकता है, है ना, उसकी पहचान कर सकता है। इसको लिखा किससे जाता है, तो इसको अपन कहेंगे वर्बल मीनिंग एबिलिटी। तो वर्बल मीनिंग एबिलिटी के बारे में अपन यहां पे क्या लिख देंगे, वी। वर्बल मीनिंग एबिलिटी का क्या लिख देंगे, यहां पे वी लिख देंगे, है ना। वर्बल, वर्बल का मतलब होता है शाब्दिक, तो इसके लिए अपन यहां पे क्या लिख देंगे, वी अक्षर का प्रयोग कर देते हैं कि वी इसके अंतर्गत लिखा जाएगा। अब इसके अंदर लाइन अपन को कुछ नहीं लिखनी, आपको पता है शाब्दिक अर्थ क्षमता का मतलब प्रत्येक व्यक्ति के अंदर एक प्रधान कारक या प्रधान क्षमता पाई जाती है जिसके अंतर्गत वो शब्दों के अर्थ को समझने की शक्ति रखता है। अब ये लाइन अपन को अंदर लिखने की जरूरत नहीं, अपन को केवल याद रखना है कि शाब्दिक अर्थ क्षमता, बस इससे ज्यादा आपको याद नहीं रखना है। वर्बल मीनिंग पावर, इससे ज्यादा आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है। एक आती है शब्द प्रवाह क्षमता, दोनों में अंतर है। देखिए दूसरा जो बताया उसका क्या नाम है, शब्द प्रवाह क्षमता, शब्द प्रवाह क्षमता। दूसरा जो बताया उसका क्या नाम है आपके, शब्द प्रवाह अक्षमता। शब्द प्रवाह क्षमता का मतलब क्या होता है दोस्तों, तो आपको यह ध्यान रखना है कि एक तरीके से आपको यह ध्यान रखना है, जब बालक संबंधित शब्दों को एक साथ और असंबंधित शब्दों को अलग कर देता है ना, उसको अपन कहते हैं शब्द प्रवाह क्षमता, कि कितनी फ्लुएंसी के साथ में वो शब्द को क्या कर दिया जा रहा है, आपके बोला जा रहा है। तो आपको यहां पे ये ध्यान रखना है कि शब्द प्रवाह क्षमता का मतलब ऐसे शब्द जिनका आपस में संबंध हो, संगत हो, उन शब्दों को तो वो क्रमबद्ध में रखता है और जिनका क्रम में उपयोग नहीं होता है उनको साइड में करता चला जाता है, जिससे हमारी बोलने की गति बढ़ जाती है, शब्द प्रवाह क्षमता। तो यहां पे आपको ध्यान रखना है कि एक शक्ति जो आती है जिसको क्या कहा जाता है मेरे दोस्तों, शब्द प्रवाह क्षमता कहा जाएगा, जिसको वर्ड फ्लुएंसी एबिलिटी कहा जाता है। और वर्ड फ्लुएंसी को अपन किससे लिखेंगे, उसको लिखेंगे अपन W से। तो पहला हो गया V और दूसरा कौन सा हो गया आपके W। तो यहां पे आपको ध्यान रखना है कि शब्द प्रवाह क्षमता का मतलब सिंपल भाषा में ऐसे शब्दों को प्रवाह के साथ में बोलना। आप प्रवाह के साथ में कब बोल सकते हो, जब आप संगत शब्दों को क्रमबद्ध में जमाने में सक्षम हो। यदि संगत शब्दों को क्रमबद्ध रूप से नहीं जमा पा रहे हो तो आपके बोलने की प्रवाहत्मकता कभी नहीं आ सकती। तो एक तरीके से एक तो होता है शब्द अर्थ क्षमता और एक शब्द प्रवाह क्षमता। एक तो शब्दों को अर्थ समझने की क्षमता, एक शब्दों को अर्थ के साथ बोलने की क्षमता। तो शब्दों को अर्थ के साथ बोलने की जो क्षमता है उसको अपन क्या कहेंगे, शब्द प्रवाह। और शब्दों को अर्थ समझने की जो क्षमता है उसको अपन क्या कहेंगे, शाब्दिक अर्थ क्षमता। तो दो कारक अपने सामने हो गए जो आपको क्या रखना है दोस्तों, ध्यान रखना है। फिर आपको ध्यान रखना है, एक आती है आपके देशिक क्षमता। तीसरे नंबर पर जो आती है उसको क्या कहा जाएगा, देशिक क्षमता। देशिक क्षमता, देशिक क्षमता, देशिक क्षमता। देखिएगा तीसरा प्रकार जो इन्होंने बताया उसका क्या नाम है मेरे दोस्तों, तीसरे प्रकार का नाम है इनकी देशिक क्षमता, या इसको अपन क्या कह सकते हैं मेरे दोस्तों, स्पेटियल एबिलिटी। अब यहां पे आपको ध्यान रखना है कि इसको अपन है ना एक तरीके से अपन इसको क्या कह सकते हैं, ये एक प्रकार से आ, आ, आप यूं कह सकते हो कि इसको जो होता है ये देशिक क्षमता का मतलब ये ऐसी चीज होती है कि जिसके अंदर स्पेस या एक विशेष स्थान पर रखी हुई चीज को समझने की क्षमता है। देशिक क्षमता कि जो चीज एकदम मूर्त क्षमता, जो चीज हमारे सामने रखी हुई है उसके आधार पर अपन उसको क्या कर सकते हैं, समझ सकते हैं। स्पेशल स्पेस के साथ में जो चीज किसी विशेष स्थान पर रखी हुई चीज के ऊपर आपकी बुद्धि, जैसे कोई मूर्तिकार है उसके सामने यदि आप कोई चीज रखते हो तो रखने के बाद वो उसके ऊपर अपना चिंतन तर्क कर सकता है। तो उन्होंने कहा कि एक जो चीज होती है उसको देशिक क्षमता कहा जाता है, कि एक विशेष स्थान पर अपना ध्यान केंद्रण करने की क्षमता। और इससे, इसको किससे लिखा जाता है, तो इसको एस से लिखा जाता है। इसको किससे लिखा जाए, ये याद रखना, वी डब्ल्यू, उसके बाद क्या आएगा आपके एस, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इसको किससे लिखा जाएगा, एस। तो शाब्दिक अर्थ का मतलब शब्द को ग्रहण करना, शाब्दिक प्रवाह का मतलब प्रवाह के साथ में बोलना, देशिक क्षमता का मतलब एक निश्चित स्थान पर अपना ध्यान केंद्रित करने की क्षमता को जो कहा जाता है वो क्या कहा जाता है मेरे दोस्तों, दैशिक क्षमता कहा जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। एक आती है आपके इसके बाद आंकिक क्षमता, चौथे नंबर पर जो आएगी उसको क्या कहा जाएगा, तो ध्यान रखना उसको कहा जाएगा आंकिक क्षमता, न्यूमेरिकल एबिलिटी, आंकिक क्षमता। इसके अंतर्गत क्या होता है, तो आंकिक क्षमता की यदि अपन बात करें मेरे दोस्तों, तो आंकिक क्षमता के अंतर्गत क्या होता है कि इसके अंतर्गत अपन के अंदर अंकों को समझने की क्षमताएं होती है। जोड़ना, घटाना, बाकी करना, ऊपर लेना, नीचे, कौन सी संख्या के बाद कौन से, सारा न्यूमेरिकल नॉलेज जो है वो हमें कहां से प्राप्त होता है, इसके अंतर्गत। और न्यूमेरिकल एबिलिटी की वजह से इसको आपको किससे लिखा जाएगा, तो ध्यान रखना न्यूमेरिकल को अपन क्या कहते हैं, एन। तो इसको किससे लिखा जाएगा, आपके एन से। तो देखो इन्होंने सात बताई, सात में से पहली कौन सी है, तो पहली है आपके पास में शाब्दिक अर्थ, दूसरी है शब्द प्रवाह, तीसरी है देशिक, चौथी है आंशिक। इनके नाम ही याद रखना, इनके अंदर से प्रश्न नहीं बन सकता। इनके यहां से प्रश्न एक ही बन सकता है, थर्स्टन ने कितनी प्रधान क्षमताएं बताई, एक तो यह बन सकता है। थर्स्टन ने कितनी प्रधान क्षमताओं के मापन के लिए प्रणाली बनाई, दूसरी निम्नलिखित में से थर्स्टन की प्रधान क्षमताएं हैं, निम्नलिखित में से नहीं है। बस इनके अलावा यहां से कोई प्रश्न बन ही नहीं सकता, इसीलिए मैं आगे लाइन नहीं खींच रहा हूं, बाकी तो मैं पूरी की पूरी लाइन आगे क्या कर दूं, पढ़ दूं। यदि मैं आगे लाइन नहीं लिख रहा हूं ना, इसका साफ अर्थ है कि हमें जो है इसके आगे के बारे में कोई भी आपको अर्थ नहीं रखना है। इसके बाद आती है रीजनिंग एबिलिटी। भाई कौन सी एबिलिटी आती है दोस्तों, तर्क क्षमता, रीजनिंग एबिलिटी। रीजनिंग एबिलिटी या इसको अपन क्या कहते हैं, तर्क क्षमता। और रीजनिंग एबिलिटी को अपन किसके साथ में लिख देंगे, तो ध्यान रखना इसको लिखेंगे रीजनिंग को आर से। इसके अंदर क्या होता है कि व्यक्ति के अंदर आपसी संबंधों को पहचानना है ना, आपसी समानताएं मालूम करना, असमानताएं मालूम करना, ये सारी मेंटल एबिलिटी उसकी जो होती है वो अधिक होती है, उसको कहा जाता है तर्क क्षमता। यह भी व्यक्ति के अंदर क्या पाई जाती है मेरे दोस्तों, अधिक पाई जाती है। एक आती है आपके मेमोरी एबिलिटी, या इसको अपन कहेंगे स्मृति क्षमता। छठे नंबर पर जो आती है उसको कौन सी कहा जाता है मेरे दोस्तों, स्मृति क्षमता। स्मृति का मतलब क्या होता है, मेमोरी, और मेमोरी को अपन कहां से लिखेंगे, m. इसके अंतर्गत क्या होता है कि किसी भी विषय वस्तुओं को हम धारण कर सकते हैं, जिनको हम वहां पे याद रख सकते हैं। यह आपको ध्यान रखना, आपको यह ध्यान रखना, ज्ञान का, अधिगम का, चिंतन का निम्नतम स्तर है मेमोरी। न्यूनतम स्तर किसको माना जाता है? आपके मेमोरी को। सबसे नीचा लेवल जो माना जाता है मेमोरी का, है ना, अपने बौद्धिक अवबोध के, क्योंकि इसके अंदर केवल डाटा रट करके याद रखा जाता है, कोई अवबोध नहीं है, कोई चिंतन नहीं है, कोई समझ नहीं है, कोई तर्क नहीं है, कोई अवधारणा नहीं है, कोई विचार नहीं है, केवल कंटेंट को रटा गया है, इसके अलावा इसके साथ में कुछ भी नहीं किया गया है। ये आपको क्या रखना है, ध्यान रखना है। इसको कहा जाता है आपकी स्मृति क्षमता। तो छठे नंबर पर कौन सी बताई मेरे दोस्तों? तो छठे नंबर की याद रखनी है कि आपको जो बताई थी स्मृति क्षमता, ये आपको क्या रखना है दोस्तों, ध्यान रखना है। एक आती है आपके एक तरीके से जिसका नाम है प्रत्यक्षीकरण गति की क्षमता या प्रत्यक्षण की क्षमता। प्रत्यक्षण गति क्षमता, प्रत्यक्षण गति क्षमता, ये चीज क्या होती है तो इसको भी समझ लीजिए कि प्रत्यक्षण गति क्षमता क्या होती है। प्रत्यक्षण गति क्षमता का मतलब होता है मेरे दोस्तों कि कोई चीज आपको एक तरीके से प्रेजेंट आपको नजर आ रही है, वर्तमान में कोई चीज आपको नजर आ रही है, प्रत्यक्षीकरण आप कर रहे हो। तो प्रत्यक्षीकरण का मतलब होता है अपनी आंखों से देखना। तो किसी व्यक्ति के अंदर ये क्षमताएं पाई जाती है कि किसी चीज को देख करके समझने की गति उसके अंदर क्या होती है, ज्यादा होती है, प्रत्यक्षीकरण करने की गति, प्रेजेंट्स। और इसको अपन किससे लिखते हैं, पी से। इसको किससे लिखते हैं अपन, पी से। ये सात क्षमताएं आपके किसने बताई थी मेरे दोस्तों, थर्स्टन ने बताई थी। क्या क्या याद रखोगे तो याद रखना, थर्स्टन ने छह प्रधान क्षमताएं बताई बुद्धि की। कितनी प्रधान क्षमताएं बताई, छह। और इन्होंने बताई कि सात क्षमताओं के मापन के लिए प्रणालियां बनाई। वो सात मापन कौन कौन से हैं तो ये आपको ध्यान रखना है। पहला है शाब्दिक अर्थ, दूसरा है शब्द प्रवाह, तीसरा है देशिक क्षमता, चौथा है आंकिक क्षमता, पांचवा है तार्किक क्षमता, छठा है स्मृति क्षमता और आठवां कौन सा हो जाएगा, प्रत्यक्षीकरण गति की क्षमता। ये आपको क्या रखना है मेरे दोस्तों, याद रखना है। अब इनकी मैंने आपको क्या बता रखी है मेरे दोस्तों, एक तरीके से आपको मैंने इनकी क्या बता दी, शॉर्ट फॉर्म बता दी। और ये शॉर्ट फॉर्म आपको याद रखनी बहुत ज्यादा जरूरी है, ये आपको ध्यान रखना है। सात क्षमताएं आपको क्या रखनी है, याद रखनी है। देखिएगा, है ना, ये आपको याद रखनी। अब आपको इसका ये फुल फॉर्म बना करके मैं दे देता हूं जो आपको याद रखना है। V W S N R, sorry, V W S N R M P, ये आपको ध्यान रखना है। इसीलिए मैंने आपको क्रम से पढ़ा है। ये हम चाहते तो इनको आगे पीछे भी पढ़ सकते, कोई फर्क, हालांकि ये एक प्रश्न कभी नहीं आएगा, मैं लिख के दे रहा हूं कि शॉर्ट फॉर्म पूछ ले और आपसे पूछ ले, लेकिन हाँ ये पूछ सकते कि V W S N R M P जो आपके प्रधान क्षमता है वो किसने बताई, पूरा नाम ना लिख करके शॉर्ट में ये दे सकते हैं। हाँ, लेकिन इनकी फुल फॉर्म आपको कभी नहीं पूछेंगे, ये हमारा दावा है, ये आपको ध्यान रखना है। ये थर्स्टन का कौन सा सिद्धांत था? समूह कारक का सिद्धांत या समूह बुद्धि का सिद्धांत कहा जाता है। क्लियर मेरे दोस्तों? चलिएगा एक सिद्धांत अपन और पढ़ते हैं मेरे दोस्तों, वो है आपके बहुबुद्धि का सिद्धांत गार्डनर। आप भी हेडिंग लगाना, बहुबुद्धि का सिद्धांत, बहुबुद्धि का सिद्धांत। और बहुबुद्धि का सिद्धांत किसने दिया था मेरे दोस्तों? तो ध्यान रखना, बहुबुद्धि का सिद्धांत देने वाला व्यक्ति था गार्डनर। किसने दिया था? आपके गार्डनर ने, है ना। एक विद्वान था और विद्वान का क्या नाम था मेरे दोस्तों? गार्डनर ने क्या दिया था मेरे दोस्तों? इसका नाम दिया था, आपको यह ध्यान रखना है। हालांकि इन्होंने क्या किया था, अपनी मानसिक क्षमताओं के ऊपर एक अध्ययन किया और अध्ययन करने के बाद पहले इन्होंने बुद्धि को सात कारकों के रूप में बांटा, फिर उसने आठ कारकों के रूप में बांटा और वर्तमान में उसको नौ कारकों के रूप में जानने लग गया। मतलब सात से शुरू हुआ और नौ तक। इसका नाम क्या है? बहुबुद्धि का सिद्धांत, कि बुद्धि कई प्रकार की होती है। इन्होंने बुद्धि के कारक नहीं बताए, बुद्धि के ही प्रकार बता दिए कि कई प्रकार की बुद्धि होती है। और उन्होंने पहले सात प्रकार बताए थे, फिर इन्होंने आठ प्रकार बताए और फिर इन्होंने 2000 में जाकर के आपके नौ प्रकार बताए। तो वर्तमान में इनके कितने प्रकार प्रचलित हैं, तो यह भी आपको ध्यान रखना है। गार्डनर के वर्तमान में बहुबुद्धि के सिद्धांत के अंतर्गत नौ प्रकार माने जाते हैं। तो आपको यह ध्यान रखना है कि तीन स्टेप में बढ़े थे। कितने स्टेप में? सर्वप्रथम सात। सर्वप्रथम बुद्धि कितने प्रकार की बताई? तो ध्यान रखना, सर्वप्रथम बुद्धि बताई इन्होंने सात। फिर बाद में, बाद में बुद्धि के कितने प्रकार बताए? बाद में बुद्धि इन्होंने बता दी आठ प्रकार की, आठ प्रकार, ध्यान रखना। और वर्तमान में अब इतने आगे जाकर के कितने बताएं, तो वर्तमान में कितने माने जाते हैं, तो वर्तमान में इनके कितने प्रकार माने गए हैं, तो वर्तमान में इनके नौ प्रकार माने गए हैं, ये ध्यान रखना। बुद्धि के कितने प्रकार माने गए मेरे दोस्तों? नौ प्रकार। अब अपन को ये केवल नौ ही प्रकार पढ़ने की, नौ प्रकार कौन सा है? अभी अपन ने सात पढ़े थे थर्स्टन के, अभी इसकी क्लास के अंतर्गत अपन नौ प्रकार और पढ़ेंगे। <coughs> इनको भी आपको क्या करना है, हल्का सा रट करके जाना है दोस्तों, आपको ध्यान रखना है दोस्तों। अब देखिएगा, इन्होंने पहली बुद्धि बताई जिसका नाम थे भाषा। पहली बुद्धि का नाम क्या बता? भाषाई बुद्धि।
पहला प्रकार कौन सा बताया मेरे दोस्तों, तो ध्यान रखना, पहला प्रकार इन्होंने बताया भाषाई बुद्धि, लैंग्वेज इंटेलिजेंसी। अब आपको यह ध्यान रखना है भाषाई बुद्धि के अंतर्गत क्या होता है दोस्तों, तो इस बुद्धि से हम शब्दों और वाक्यों के अर्थों को समझते हैं, शब्दों और वाक्यों के अर्थों को जमाते हैं, भाषा से हम अंतःक्रिया करते हैं, अपने विचारों से आगे पहुंचाते हैं। ये सारा काम जो करते हैं हम किससे करते हैं, भाषाई बुद्धि के माध्यम से। अब इसके अंदर ये लाइन लिख करके अपने की दिमाग की गरीबी नहीं बतानी है कि सर ये भी लिखा हो कि भाषाई बुद्धि में क्या होता है, तो इसमें अपन ये लाइन लिखेंगे। इससे अंतर्गत बालक शब्द और वाक्यों में संबंध स्थापित करता है, संगत शब्दों को क्रमबद्ध रूप में जमाता है, अपने विचारों का आदान प्रदान करता है। इससे बालकों के अंदर शब्दों को समझने की शक्ति विकसित हो जाती है। इस इसके आधार पर बालक अपने शब्दों की व्याख्या कर पाता है। यह बेसिक स्ट्रक्चर से अपन को पता है। अपन को पता है भाषाई बुद्धि मतलब ऐसी बुद्धि जिसका संबंध भाषा से है। अब शब्द भी भाषा में आते, वाक्य भी भाषा में आती है, कविताएं भाषा में आती, हर चीज भाषा में आती है। तो भाषा का प्रयोग का मतलब हो गया बुद्धि, एक ऐसी बुद्धि जो हमें भाषा सीखने में मदद करती है, जिसके अंतर्गत हम शब्दों को सीखते हैं और शब्दों के द्वारा अपने व्यवहार को क्या करते हैं, प्रकट करते हैं। तो पहला प्रकार जो आपके गार्डनर के द्वारा बताया गया था उसका क्या नाम था, लैंग्वेज इंटेलिजेंसी। उसका नाम क्या हो जाएगा आपके, तो ध्यान रखना इसको कहा जाता है आपके भाषाई बुद्धि। आपको यह ध्यान रखना है। एक आती है आपके तार्किक गणितीय बुद्धि, तार्किक गणितज्ञ बुद्धि, लॉजिकल रीजनिंग इंटेलिजेंसी, गणितज्ञ बुद्धि, गणितज्ञ बुद्धि। हाँ, इसके अंतर्गत क्या होता है कि बालक अंकों के ऊपर विचार, अंकों को जमाना, अंकों को जोड़ना, अंकों के बांटना, अंकों की स्थिति, अंकों की परिस्थिति, इन सब का क्या रखता है मेरे दोस्तों, ध्यान रखता है। तार्किक बुद्धि यानी कि यहां पे बालक जो होता है वो क्या होता है दोस्तों, तर्क होता है। यहां पे बालक इस बुद्धि का प्रयोग अधिकतम लोग वह लोग करते हैं जो गणित की समस्याओं का समाधान करते हैं। हम जब छोटी कक्षाओं में पढ़ते थे और गणित से जुड़ी हुई जब हमारे सामने कोई विशिष्ट प्रकार की समस्याएं आ जाती थी और हम उस समस्या का सही तरीके से क्या नहीं कर पाते थे, समाधान नहीं कर पाते थे, ये तो उसके ऊपर हम चिंतन करते, तर्क करते और हर किसी से मेहनत करके उसका समाधान निकालते। उस वक्त जो बुद्धि लग रही थी ना, उस बुद्धि का क्या नाम था, लॉजिकल रीजनिंग इंटेलिजेंसी, या इसको अपन क्या कह सकते हैं, तार्किक गणितज्ञ बुद्धि। तो ये आपको ध्यान रखना है कि दूसरा प्रकार कौन सा बताया, तार्किक गणितज्ञ बुद्धि, यह आपको ध्यान रखना है। अब ये बुद्धि किसमें पाई जाती है, जहां जिसकी आवश्यकता होगी मैं बता दूंगा, आपको अतिरिक्त नहीं लिखना है। आपने अगर मेरे ऊपर भरोसा किया है ना तो आपको अतिरिक्त कंटेंट नहीं लिखना है, मैं जितना बता रहा हूं वही लिखना है। अब इसके अंदर लाइनें तो बढ़ जाती है। बताओ तार्किक बुद्धि किसमें पाई जाती है, जो अंकों का सबसे ज्यादा प्रयोग करते हैं, जो समस्याओं का समाधान करते हैं, जो तर्क के ऊपर कार्य करते हैं, बुद्धि पाई जाती है। कोई नहीं पूछेगा।
जहां से पूछेगा वहां से मैं आपको बता दूंगा कि हाँ यहां से सवाल आ सकता है। तो ध्यान रखना है, भाषाई बुद्धि मतलब भाषा का। दूसरा कौन सा है आपके तार्किक गणितज्ञ बुद्धि, मतलब ये आपको क्या याद रखना है, तार्किक गणितीय बुद्धि। तो ये आपको याद रखना है कि दूसरा प्रकार कौन सा बताया था, तो उसका आपको ध्यान रखना है, ये बताया था आपके, है ना, ये आपके जो बताया था वो कौन से बताया था। तीसरा प्रकार आता है अस्थानिक बुद्धि। अस्थानिक बुद्धि तीसरा प्रकार जो बताया था उसका क्या नाम था मेरे दोस्तों, आपके उसका नाम क्या था मेरे दोस्तों, अस्थानिक बुद्धि। अभी अपन ने पढ़ा था मेरे दोस्तों कि अस्थानिक बुद्धि क्या होता है, तो आपको यह ध्यान रखना है कि कोई चीज एक निश्चित स्थान पर किसी कोई चीज पड़ी हुई है, कोई विषय वस्तु है, उसके ऊपर वो अपना ध्यान आकर्षण कर सकता है, उस विषय वस्तु में बदलाव कर सकता है, उस विषय वस्तु में परिवर्तन करने की क्षमता रखता है, उसको कहा जाता है अस्थानिक बुद्धि। उसको जैसे एक पेंटर के सामने कोई अधूरा चित्र पड़ा है, वो उस चित्र को पूरा करने की क्षमता रखता है, वो उस चित्र को बदलने की क्षमता रखता है, तो अपन कहेंगे ये अस्थानिक बुद्धि है। किसी विशेष स्थान पर लगने वाली बुद्धि, उसको अस्थानिक बुद्धि पाई जाती है। ये हर फील्ड से जुड़े हुए लोगों के अंदर अपने अपने पास में होती है। कुम्हार है मिट्टी से जुड़ी हुई कि उसकी स्थानिक बुद्धि है, सुथार है लकड़ी से जुड़े हुए कार्यों में उसकी स्थानिक बुद्धि है, पेंटर है तो चित्र बनाने में उसकी कौन सी बुद्धि लगेगी, स्थानिक बुद्धि। मतलब एक स्थान पर ध्यान केंद्रित करके उस चीज को बनाना, परिवर्तन करना, निर्माण करने की क्षमता यदि रखता है तो उस बुद्धि को क्या कहा जाएगा आपके। अभी अपन जो दैशिक बुद्धि पड़ी थी ना, ठीक वैसी कौन सी बुद्धि है आपके, स्थानिक बुद्धि। ये आपको क्या रखना है दोस्तों, ध्यान रखना है। एक आती है आपके शारीरिक गतिक बुद्धि। क्या हो गया, हैंग हो गया। एक जो आती है उसका नाम क्या है आपके, शारीरिक गतिक बुद्धि। शारीरिक गतिक बुद्धि का मतलब क्या होता है, किसी विषय वस्तु को बैलेंस बनाना, किसी शरीर के साथ में उसको पकड़ना, कब शरीर को आगे बढ़ाना, रोकना, अपने शरीर को संतुलन करने के लिए जो चलती है उस बुद्धि को क्या कहा जाता है। अरे क्या हो गया, चलना भाई, आज कैसे हैंग हो गया ये। ऐसी बुद्धि जिसके अंतर्गत पाई जाती है उसको क्या कहा जाता है, आपके शारीरिक बुद्धि पे। कौन सी बुद्धि कहा जाएगा, शारीरिक बुद्धि कहा जाएगा। जैसे खिलाड़ियों के अंदर टेनिस खिलाड़ी है, बताओ उसके अंदर कौन सी बुद्धि होगी, शारीरिक गतिक बुद्धि, कि वो अपने शरीर को गति देते हुए बैलेंस बना करके, है ना, शरीर की तुलना के साथ ध्यान केंद्रित विषय वस्तु के पास आई कॉक और मार दिया। इसको इस अंदर जो बुद्धि होती है वो कौन सी होती है आपके, शारीरिक बुद्धि क्षमता। अरे चल भाई यार, ऐसा जब हो जाता है ना तब और खराब होता है। एक तो पढ़ाने की इच्छा थी नहीं आज, है ना, पता नहीं क्या हो गया, ईमानदारी से बता रहा हूं आपको क्लास के अंदर, हालांकि ये बताना नहीं चाहिए क्योंकि मनोवैज्ञानिक शिक्षक को तो नहीं बताना चाहिए। पिछले एक दो महीने से पता नहीं क्यों मन उठता चला जा रहा है ना पढ़ाने से। मैं आता हूं कभी जोश लेकर के, हाँ अब पढ़ाऊंगा पढ़ाऊंगा, और आता हूं क्लास में पता नहीं एनर्जी डाउन हो जाती है, और जब एनर्जी डाउन हो जाती है मेरी पढ़ाने की इच्छा नहीं होती। मैं तभी पढ़ा सकता हूं जब मेरे अंदर भरपूर जोश भरा हुआ, मेरे से इसे रोते हुए नहीं पढ़ाया जा सकता, मरे हुए नहीं पढ़ाया जा सकता। आज भी मैंने इसलिए ले ली क्लास, मैंने कहा कल ही ली थी और आज वापस बंद कर देंगे तो बच्चे कहेंगे क्या है गुरुजी, एक दिन आते चार दिन भग जाते हैं, है ना। इसलिए मैंने कहा कि नहीं अभी कंटिन्यूटी नहीं तोड़ते, भले आधे घंटे की भी लेंगे लेकिन क्लास लेंगे एक बार इनको होने के चक्कर में, है ना। तो आपको ये ध्यान रखना है। अब ये चल चल गया चल गया चल गया, है ना। अब आपको यहां पे क्या ध्यान रखना है, तीसरी बुद्धि जो प्रकार की जो बुद्धि बताई थी वो कौन सी बुद्धि बताई दोस्तों, तो आपको ये ध्यान रखना है, वो बताई थी आपके शारीरिक गतिक बुद्धि, जो किसके अंतर्गत पाई जाएगी मेरे दोस्तों, तो खिलाड़ियों के अंदर पाई जाएगी। शारीरिक गतिक बुद्धि, शारीरिक गतिक बुद्धि। अब इसके अंदर की चीजें आपको याद नहीं रखनी, ये ध्यान नहीं रखना है कि खिलाड़ियों में पाई जाती है, इतना सेंस तो है हम में, हम पहचान लेंगे कि ये किसमें पाई जाती है। हमें केवल इनका कंसेप्ट पता हो कि हाँ इसके अंतर्गत ये बुद्धि पाई जाती है, ये आपको क्या रखना है दोस्तों, ध्यान रखना है। एक आती है आपकी म्यूजिकल इंटेलिजेंसी, या इसको कहा जाता है संगीतज्ञ बुद्धि, संगीतज्ञ बुद्धि, संगीतज्ञ बुद्धि। ये संगीतज्ञ बुद्धि उन लोगों के अंदर ज्यादा विकसित होती है जिनका संबंध संगीत से जुड़े हुए कार्यों से होता है, है ना। जो गाने गाने वाले लोग हैं उनके अंदर कौन सी बुद्धि पाई जाती है, आपके संगीतज्ञ बुद्धि। कोई वाद्य यंत्र म्यूजिक सिस्टम को बजाते हैं उनके अंदर कौन सी बुद्धि पाई जाएगी, आपके संगीतज्ञ बुद्धि। नृत्यंग जो नृत्य वगैरह करते हैं उनके अंदर संगीतज्ञ बुद्धि। तो जितने भी आपके ये आर्टिस्ट लोग हैं जो नाच गाने वगैरह से संबंध रखते हैं उनके अंदर ये बुद्धि पाई जाती है कि वो गाने की धुन को जल्दी समझ लेते हैं, गाने के शब्दों को पकड़ लेते हैं, आरोह अवरोह क्रम को या जितने भी सरगम वगैरह होते हैं उनकी पहचान वो सही तरीके से कर लेते हैं। इसको कहा जाता है म्यूजिकल इंटेलिजेंसी, या इसको अपन कौन सी बुद्धि कहेंगे मेरे दोस्तों, संगीतज्ञ बुद्धि, जो इसके अंतर्गत पाई जाती है। आपको ये ध्यान रखना है। एक ध्यान रखना है व्यक्तिगत आत्मन बुद्धि, व्यक्तिगत आत्मन बुद्धि, इसको अंतर्व्यक्तिक बुद्धि भी कहा जाता है। इसको एक और नाम से जाना जाता है अंतर्व्यक्तिक बुद्धि, अंतर्व्यक्तिक बुद्धि। इस बुद्धि के अंतर्गत क्या होता है कि व्यक्ति के अंदर व्यवहार को समझने की क्षमताएं क्या होती है मेरे दोस्तों, अधिक होती है इस बुद्धि के अंतर्गत, है ना। अपने भावों और संवेगों की खुद क्या कर लेता है दोस्तों, वो अपने आप में एक मॉनिटरिंग कर लेता है। आपको ये ध्यान रखना है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसके अंतर्गत व्यक्ति अपने आप को कंट्रोल करके चलता है, अपने इमोशन को, अपने विचारों की मॉनिटरिंग खुद करता है, है ना, और ताकि वो अपने व्यवहार को निर्देशित कर सकता है। व्यक्तिगत आत्मन बुद्धि, जिसमें व्यक्ति अपने आप को क्या कर लेता है, नियंत्रित कर लेता है, अंतर्व्यक्तिक बुद्धि भी कहते हैं इसको। तो ध्यान रखना कि इसके अंतर्गत व्यक्ति अपने इमोशंस, अपने विचार, अपने थिंक सारे अपने कंट्रोल में लेकर के चलता है कि कभी क्या होना है और कभी क्या नहीं होना है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि व्यक्तिगत आत्मन बुद्धि के अंतर्गत व्यक्ति क्या होता है, स्वयं के अपने आप को क्या कर लेता है दोस्तों, नियंत्रित करना सीख जाता है। ऐसी की ऐसी एक बुद्धि और होती है जो होती है व्यक्तिगत अन्य बुद्धि। व्यक्तिगत अन्य बुद्धि, व्यक्तिगत अन्य बुद्धि। अब ये व्यक्तिगत अन्य बुद्धि किनके अंतर्गत पाई जाती है, तो इसके अंतर्गत क्या होता है, तो आपको ध्यान रखना है कि व्यक्तिगत अन्य बुद्धि के अंतर्गत व्यक्ति दूसरों को पहचानने की क्षमता रखता है। अन्य बुद्धि दूसरे व्यक्तियों को, व्यक्तिगत अन्य बुद्धि दूसरे व्यक्तियों को जानने की क्षमता रखता है कि इसके मन के अंतर्गत क्या चल रहा है, ये क्या सोच सकता है। साइकोलॉजिस्ट है ना, फिलोसोफर्स है ना, इनके अंतर्गत क्या होता है कि वे दूसरों के बारे में जानने के लिए उनके पास में एक शक्ति होती है। व्यक्तिगत आत्मनि अपनी मॉनिटरिंग और व्यक्तिगत अन्य अन्य की मॉनिटरिंग कर लेते हैं हम लोग। तो आपको यह ध्यान रखना है कि जब दूसरों को समझा जाए तो व्यक्तिगत क्या कहेंगे, इसको अन्य कहेंगे, और खुद को समझा जाएगा तो उसको क्या कहा जाएगा। तो ध्यान रखना कि जब खुद को समझा जाएगा तो उसको क्या कहा जाएगा मेरे दोस्तों, तो ये आपको ध्यान रखना है कि इनको कहा जाएगा आपके व्यक्तिगत अन्य बुद्धि कहा जाएगा। ये आपको इसके संदर्भ में क्या रखना है, ध्यान रखना है। क्लियर। चलिएगा, इसके बाद में आपके एक आती है जिसको कहा जाता है प्रकृतिवादी बुद्धि। ये उन लोगों के अंतर्गत विकसित होती है जिनको नेचर से ज्यादा प्यार होता है, जैसे किसान वगैरह। प्रकृतिवादी बुद्धि है ना, हाँ, नेचर से जुड़े हुए लोगों के अंदर ये बुद्धि क्या हो जाती है, आपके सबसे ज्यादा विकसित हो जाती है। आपको ये ध्यान रखना है, है ना। हाँ, नेचर से इनका क्या होता है मेरे दोस्तों, संबंध होता है। जैसे जीव वैज्ञानिक हो गए आपके, है ना, ऐसे लोगों को इसके अंतर्गत क्या होता है, आपको ये ध्यान रखना है। तो ये आपके कौन सा प्रकार हो जाएगा मेरे दोस्तों, आठवां प्रकार हो जाएगा। भाई कौन सा प्रकार हो जाएगा आपके, आठवां प्रकार हो जाएगा। अब उसके बाद में आपको ध्यान रखना है अंतिम प्रकार जो इन्होंने बताया उसका नाम है अस्तित्ववादी। हाँ, ये अंत में जोड़ा था इन्होंने, अस्तित्ववादी बुद्धि। अस्तित्ववादी बुद्धि का मतलब व्यक्ति अपने आप की खोज में निकल जाता है कि वो अपने आप को जानने का क्या करने लगता है, प्रयास करने लगता है। या मैं आपको इसको ऐसे भी समझा सकता हूं, अस्तित्ववादी का मतलब क्या होता है कि इसके अंतर्गत एक प्रकार की वास्तविकता से प्रश्न पूछकर जानने की इच्छाएं होती है, या अपने आप को जानने की एक रियलिटी के साथ में ये क्या करना जाना जीना जाता है, अस्तित्व का पता लगाना जाता है। ऐसे लोगों को कहा जाता है अस्तित्ववादी। क्या वैल्यूज हैं, रियल वैल्यूज को जानने वाले जो लोग होते हैं उनको क्या कहा जाता है, आपके अस्तित्ववादी बुद्धि। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आपके सामने जो हमने सिद्धांत लिखाया था उसका क्या नाम था, गार्डनर का अपन ने सिद्धांत पढ़ा है, जिसमें कौन गार्डनर को आपने बुद्धि के प्रकार बताए थे, वो कितने बताए थे, पहले आठ फिर आपके नौ। तो ध्यान रखना वो नौ प्रकार कौन कौन से, तो भाषाई बुद्धि, तार्किक बुद्धि, स्थानिक बुद्धि, शारीरिक बुद्धि, संगीतज्ञ बुद्धि, व्यक्तिगत आत्मन बुद्धि है ना, व्यक्तिगत अन्य बुद्धि, प्रकृतिवादी बुद्धि, या और इसको क्या कहा जाता है, आपके अस्तित्ववादी बुद्धि कहा जाता है। यह भी आपको क्या रखना है, इसके बारे में ध्यान रखना है। जो किसने बताया था, तो ध्यान रखना ये गार्डनर का सिद्धांत कहलाता है। भाई किसका सिद्धांत कहलाता है मेरे दोस्तों, गार्डनर का सिद्धांत कहलाता है, जिसने कितने प्रकार दिए, तो आपको ध्यान रखना है कि इसने कितने प्रकार दिए थे, आपके नौ प्रकार दिए थे। क्लियर दोस्तों, ये आपको ध्यान रखना है। ये आपके नौ प्रकार जो हैं आपके इसके अंतर्गत माने जाएंगे। हो गए नौ, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, ठीक है ना। ये एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ये आपके आठ और एक भाषाई बुद्धि है ऊपर नौ, है ना। नौ प्रकार आपके इसके माने जाएंगे। एक बार इनको वापस देख लेते हैं। पहला प्रकार अपन ने पढ़ा था थर्स्टन के आधार पर, जिसने छह प्रधान क्षमताएं और सात मापन प्रणालियां बताई, जिसमें शाब्दिक अर्थ क्षमता, शब्द प्रवाह क्षमता, देसिक क्षमता, आंकिक क्षमता, तार्किक क्षमता, स्मृति क्षमता और प्रत्यक्षीकरण गति क्षमता कहा जाता है। एक आपके बताई जो किसने बताई थी, बहुबुद्धि का सिद्धांत जो गार्डनर ने दिया था, जिसने नौ प्रकार जो है बुद्धि के बताए थे, वो कौन कौन से, भाषाई बुद्धि, तार्किक गणितज्ञ बुद्धि, स्थानिक बुद्धि, शारीरिक गति बुद्धि, संगीतज्ञ बुद्धि, व्यक्तिगत आत्मन बुद्धि, व्यक्तिगत अन्य बुद्धि, प्रकृतिवादी बुद्धि और इसको क्या कहा जाता है, आपके अस्तित्ववादी बुद्धि। ये नौ प्रकार आपको इसके क्या रखने हैं, याद रखने। आशा करते हैं कि ये दोनों सिद्धांत आपको कुछ याद नहीं करना है, किसने दिया और ये आठ से नौ नाम, इनको बार बार पढ़ना, ये याद हो जाए बस ये हो गया, इससे बार प्रश्न नहीं आएगा, इनके अंदर से प्रश्न नहीं बन सकता। इसीलिए अपन मेहनत ही नहीं कर रहे हैं कि इसके अंदर जाएं। फिर जहां अपन का काम क्या है, एग्जाम निकालना। एग्जाम में मैंने आपको पहले दिन यही बोला था कि हमें एग्जाम में प्रश्न बिठाने, हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं। हाँ, ये बात अलग है कि अपन सीख बढ़िया रहे हैं या सीखने का प्रयास कर रहे हैं, तो जब जहां जितना होता है मैं आपको भरपूर समझा देता हूं। अब इसके अंदर ऐसा कुछ है नहीं कि जिसको मैं समझाया जाऊं और इस क्लास को घंटे तक डेढ़ घंटे तक खींचे जाऊं। डाटा है जिसमें आपको नाम याद करने हैं, तो इसको एक दो बार दो चार बार पढ़ोगे तो वैसे भी याद हो जाएंगे। फिर भी आपको लगे कि नहीं कठिन हो गए, एक्सप्लेन सही नहीं हुए, मजा नहीं आ रहा है, तो मुझे कल बताना, डेढ़ घंटे तक इसको पढ़ा दूंगा वापस और एक एक चीज को खोल के बता दूंगा कि इसमें यह होता है। अगर आपको लगे कि नहीं नहीं आ रहा है समझ में तो बता देना। और आ गया, मुझे पता है कि ऐसा आज दिन तक नहीं हुआ है कि अपनी क्लास में कभी किसी बच्चे ने यह बोला हो कि इस क्लास को एक बार फिर से समझा दो, ऐसा आज दिन तक नहीं हुआ है, तो मुझे भी नहीं लगता कि इस क्लास में भी कभी होगा। तो आशा करते हैं कि आज की क्लास में जो कुछ भी पढ़ा, सीखा, जाना, समझा, याद किया, वो आपके आने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बड़ा लाभकारी या हितकारी सिद्ध होगा, ऐसी मैं आशा करता हूं, ऐसा मुझे विश्वास है। तो बिल्कुल हंसते रहे, मुस्कुराते रहे, प्रसन्नचित्त रहे, आनंद में रहे, मजे लेते रहे, लेकिन साथ साथ में अपनी तैयारी को भी जोरों और शोरों से जारी रखें। कल फिर मिलेंगे कुछ नए कंटेंट के साथ में, तब तक के लिए मुझे दीजिए आज्ञा। Thank you so much. Radhe Radhe and जय हिंद।